Instamoney ऐप से लोन कैसे ले सकते हैं और किन चीज़ों में आप गलती मत कीजिए, क्योंकि आपका जो भी प्रॉब्लम होता है बता देता हूँ। मैं इससे दो बार लोन ले चुका हूँ। लेने के बाद इसमें तीसरी बार जब लोन अप्लाई किया, मेरे साथ कुछ प्रॉब्लम हो चुका है। आपके साथ भी इस तरह से प्रॉब्लम हो सकता है, तो इसलिए मैं वीडियो कंप्लीट देखिए, सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में सर्च करना है Instamoney loan app. देखिए इस तरह से आएगा, इसको डाउनलोड कर देना है। देखिए इसमें बहुत अच्छा बेनिफिट है, इसमें टू मिनट के अंदर आपको अप्रूवल मिल जाता है और बैंक ट्रांसफर भी हो जाता है। आपको ज़्यादा वेट करने की Instant loan जैसा ही है, आपको इसको इंस्टेंटली पैसे अपने बैंक अकाउंट में मिल जाती है। देखिए इसको जैसे डाउनलोड करके देखेंगे, इसमें आप कुछ एग्री करना है, जो भी लोकेशन परमिशन है एग्री करके साइन इन करना है। देखिए आप फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो यहाँ साइन ऑफ करना है, जब आप यूज़ कर चुके हो तो साइन इन करके आगे बढ़ना है। देखिए मैं फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ तो मैं दूसरे नंबर से ट्राई कर रहा हूँ, इसलिए मैं फर्स्ट टाइम जाऊंगा। देखिए नंबर डालने का तो ओटीपी आएगा, ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपको जीमेल पे, यहाँ पर जीमेल जो लिखा है आपको फ़ोन में जो जीमेल होगा उसमें वेरीफाई करके अंदर जाना है। यहाँ देखिए जीमेल मेरे वेरीफाई हो चुका है। वेरीफाई हो जाने का देखिए आपको फर्स्ट जो है आपका जो भी पैन कार्ड होगा, यहाँ पैन कार्ड का नंबर डालना है। तो चलिए मैं पैन कार्ड का नंबर डाल देता हूँ। देखिए पैन कार्ड का नंबर डालते ही आप ऑटोमेटिकली नाम आ जाएगा। नीचे डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, जो भी आपका पैन कार्ड का इशू होगा उसमें डेट ऑफ बर्थ फिल करने का नीचे ऑटोमेटिकली फिल होते होते आ जाएगा आपका जो जो ऑप्शन है। देखिए आपको फीमेल या मेल जो भी है इसके अंदर से आपको चूज करना है। चूज जैसे करेंगे देखिए यहाँ पर आपका जो भी जॉब करते हो उसका अंदर से वेरीफाई सारा डिटेल्स आ जाएगा। आप सैलरी हो या सेल्फ एम्प्लॉय, सारा डिटेल्स देखिए जो भी बिजनेस करते हो उसका बिजनेस का नाम डालना है, इनकम कितना है, कितने साल से आपका जॉब कर रहे हो, देखिए लैंग्वेज क्या है आपको पता है, उसका अंदर से चूज करना है। सेव एंड कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है। जैसे सब कुछ फिल करके सेव में क्लिक करोगे दूसरा एक पेज खुलेगा। तो चलिए मैं इसको सब कुछ फिल करके नेक्स्ट में क्लिक करता हूं। देखिए मैं सब कुछ फिल कर चुका हूं। फिल करने का नेक्स्ट में सेव एंड कंटिन्यू में क्लिक किया। जैसे क्लिक किया है लोकेशन, आपका जो भी फोन में लोकेशन है उसको ऑन करना है। ऑन करने का तो आपको जो भी एरिया का पिन कोड है, ठीक है, आपको पिन कोड डालना है। पिन कोड डालने का नीचे जो क्वेश्चन लिखा है उसमें यस या नो में आंसर आपको देना है। देखिए आपको साफ साफ लिख रहा है तुम आपका कुछ लोन है, एक्टिव है, आप यस भी कर सकते हो, नो भी कर सकते हो, इसमें कुछ परफेक्ट आंसर नहीं है, आपको यस नो करके आगे बढ़ना है। देखिए आपका क्रेडिट कार्ड है उसमें भी आप यस या नो कर सकते हो। उसका आपको देखिए आपको जो भी पेमेंट है डिले हो चुका है उसका यस या नो करना है। आप जो भी बिजनेस का जॉब करते हो उसमें बैंक अकाउंट किसमें है अदर भी कर सकते हो। जो भी आपका बैंक अकाउंट है उसके अंदर से खाली नाम डालना है जिस बैंक में आपको बिजनेस का अकाउंट है। मैं अदर डाल देता हूँ, आप जिसमें भी आप चूज लगे आपको उसको ठीक कर देना है। नीचे देखिए आपका क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड है, अकाउंट है, तो उसमें यस या नो कर सकते हो।
नीचे देखिए आपका इंटरनेट बैंकिंग का एक्सेस है। देखिए इसमें इंटरनेट बैंकिंग होना चाहिए, जब आपका सब सारा प्रोसेस हो जाएगा आपको वेरीफाई करना पड़ेगा इंटरनेट बैंकिंग जो ऑटो डेबिट होता है, तभी जाकर आपको बैंक अकाउंट में पैसे मिलेगी। देखिए आपका जो भी रिक्वायरमेंट लोन कितना है उसके अंदर से आपको चूज करना है कितना अमाउंट आपको चाहिए। अभी देखिए आपको इंटरेस्ट पर मंथ कितना चाहिए उसके अंदर से अभी फॉर्मेलिटी है, ऐसा नहीं आपको जितना आप फील किए उतना ही आपको मिलेगा, ऐसा नहीं है, आपका सिबिल पे डिपेंड करता है। देखिए इस तरह से कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट में क्लिक करेंगे, देखिए आपका यहाँ पर चेकिंग किया जाएगा। अब देखिए यहाँ लिख रहा है कॉन्ग्रेचुलेसन you are ten thousand, मतलब टेन थाउजेंड का अप्रूवल मिल चुका, फाइव मंथ का ई एम आई बन के आ जाएगा। हर मंथ देखिए बाईस सौ रुपये, मतलब दो हज़ार दो सौ रुपये आपको हर महीने देना पड़ेगा और पाँच मंथ का। और देखिए दस हज़ार लोन अप्रूवल मिला है, लेकिन अभी के देखिए एवरी फर्स्ट एवरी मंथ को आपको लोन का ई एम आई बन जाएगी। आपको देखिए किस बेसिस में आपको लोन लेना चाहते हो यहाँ चूज कर देना है। चूज करना है तो आपको कंटिन्यू करना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे देखिए आपको पेमेंट करना पड़ेगा वन नाइन नाइन, मतलब दो सौ रुपये आपको पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने का तो इतना नहीं है, आपको दो दस हज़ार का अप्रूवल जो मिला है वो आपने पेमेंट कर दिया, दस हज़ार आपको मिल जाएगा, ऐसे नहीं है। साफ साफ लिख रहा है पेमेंट का फीस देने के बाद आपको कंप्लीट केवाईसी करना है, आपको वहाँ फाइनल अप्रूवल मिलेगा। केवाईसी के बाद आपको फाइनल अप्रूवल मिलेगा, आपको पैसे मिलेगी नहीं मिलेगी, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। ऐसा नहीं आपको कॉन्ग्रेचुलेसन टेन थाउजेंड लिख लिया है आपने दो सौ टू हंड्रेड रुपीज़ पे करके पैसे ले लेंगे, ऐसे गलती मत कीजिए, क्योंकि अभी दूसरे नंबर से आप ट्राई करेंगे, ये देखिए मैं इस नंबर से ट्राई किया, आप दूसरे नंबर से ट्राई कीजिए, आपको दूसरा किसी का पैन कार्ड होगा घर पे, फिर डाल के देखिए फिर से इस तरह से लिखेगा कॉन्ग्रेचुलेसन टेन थाउजेंड मिल चुकी है। सिबिल भी नहीं है, यहाँ साफ साफ लिखेगा कॉन्ग्रेचुलेसन टेन थाउजेंड मिल चुकी है। ये एक गलत पॉइंट है Instamoney में, पहले इस तरह से नहीं था। अभी फिलहाल जो इस नंबर से ट्राई करिए, अदर पैन कार्ड भी डाल दीजिए, आपको इस तरह से लिखेगा दस हज़ार अप्रूवल मिल चुकी है, क्योंकि इसमें वन नाइन्टी नाइन पे करने का फाइनल अप्रूवल होती है, तभी प्रोसेस होती है, वहाँ पर सिबिल चेक किया जाता है। ऐसा गलती मत कीजिए, आपका सिबिल ज़्यादा है, अच्छा है, ठीक है, गुड है, तो आप वन नाइन्टी नाइन पे कीजिए, आपको लोन अप्रूवल मिल जाएगा और लोन अमाउंट मिल जाएगा। जब आपके पास सिबिल नहीं है, आपको यहाँ कॉन्ग्रेचुलेसन टेन थाउजेंड लिखेगा, आप बोलेंगे कि मुझे लोन अप्रूवल मिल चुकी है, मैंने पेमेंट करने के बाद मुझे मिल जाएगी, गलती मत कीजिए, पैसे आपको रिफंड नहीं मिलेगा 199 और लोन भी नहीं मिलेगा। देखिए मैंने दो बार इससे लोन ले चुका हूँ, तीसरी बार मेरा डिसलाइन हो चुका है, मतलब 199 पेमेंट करने के बाद मुझे डिसलाइन हो चुका है। यहाँ दिखा रहा हूँ, पैसे इसी तरह से वापस रिफंड नहीं मिलता है। और देखिए दस हज़ार जो लोन मिला है आपका सिबिल पे चेक किया जाएगा, आपको दस हज़ार से नीचे भी मिल सकता है, ऐसा नहीं आपका सिबिल ठीक है दस हज़ार कॉन्ग्रेचुलेसन लिखा है, अब दस हज़ार भी नहीं मिल सकता है, क्योंकि उसमें पाँच हज़ार, आठ हज़ार, सात हज़ार भी इस तरह से प्रोसेसिंग होकर फाइनल आपको अप्रूवल मिलेगा। इसी तरह से आपको देखिए जो आपका सिबिल बिल्कुल अच्छा नहीं है, गुड नहीं है, सिबिल डाउन पे जा रहा है, बिल्कुल अप्लाई मत कीजिए, वन नाइन्टी नाइन पे मत कीजिए। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.